Hey, I am Mihir from dev11. Last video में हमने देखा form के टाइप्स एंड अनकंट्रोल्ड form कैसे यूज़ करते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे controlled form कैसे यूज़ करते हैं एंड controlled form को कैसे बनाया जाता है एंड क्या एडवांटेजेस हैं। स्क्रीन के लेफ्ट में हम लास्ट वीडियो का अनकंट्रोल्ड form का कोड देख पा रहे हैं, जहाँ पे हमने रेफ्स का यूज़ करके, हमने ये रेफ्स का यूज़ करके डेटा को एक्सेस किया था फ्रॉम द elements. जो हमारे HTML input elements हैं उनसे हमने डेटा निकाला था यूजिंग रेफ्स। ओके, सो ये था हमने जैसे बताया अनकंट्रोल्ड component. अब हम लोग देखते हैं कि अनकंट्रोल्ड component को हम लोग कैसे controlled component में चेंज करें एंड क्या डिफरेंस है। तो एक चीज़ आप ध्यान दे पा रहे होंगे कि इसमें हम लोग किसी भी स्टेज में इसका वैल्यू चेंज नहीं कर पा रहे हैं, right. Even if we want, हम लोग यहाँ पे अगर मान लेते हैं ऑन चेंज करके एक हैंडलर भी लगा दें, लाइक अगर एक फंक्शन हम लोग, अभी मैं अनकंट्रोल की बात कर रहा हूँ, सो इसमें अगर मैं एक ऑन चेंज हैंडलर भी लगा देता हूँ, हैंडल ऑन चेंज, राइट, इसमें भी मुझे एक इवेंट मिलेगा, फिर उसे मेरे को event dot target dot value करके एक्सेस करना होगा। तो अगर मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं डेटा चेंज हो रहा है। बट अगर मेरे को इसका डेटा को चेंज, लाइक इसका डेटा को सेट करना है तो हमें यहाँ पे वैनिला javascript का यूज़ करना पड़ेगा। ये चीज़ ध्यान में रखने वाली बात है, क्योंकि controlled components के केस में हम लोग जिस समय डेटा, जैसे ही हम लोग टाइप कर रहे हैं उसी समय हम लोग के पास डेटा का कंट्रोल है एंड हम लोग चाहें तो कुछ उसमें कस्टम तरीके से कुछ दूसरा डेटा भी अपेंड कर सकते हैं या उस डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं, या अगर वो डेटा सही नहीं है तो उस डेटा को हम लोग अपडेट नहीं होने दे सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। तो आइए देखिए वो कैसे करते हैं। तो हम लोग ये, हमें रेफ्स का ज़रूरत नहीं है, हम रेफ्स हटा देंगे यहाँ से। आम, हमें ये सारे रेफ्स का ज़रूरत नहीं है तो इन्हें हटा देते हैं, राइट। इस रेफ का भी ज़रूरत नहीं है तो इन्हें हटा देंगे। एंड जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, हमें यूज़ स्टेट का यूज़ करना है ताकि हम लोग उस, इस form के स्टेट को React के थ्रू हैंडल कर पाएँ। ओके, सो मैं यूज़ रेफ को रिप्लेस करके यूज़ स्टेट कर देता हूँ, तीन स्टेट बना लेता हूँ। जैसे कि आप अब तक इसके सिंटैक्स को जान चुके हैं, name and set name, right. इसको हम लोग यूज़ स्टेट दे देते हैं with empty value as a initializing value.
फिर ईमेल को हम लोग नाम रख देंगे सेट ईमेल। हमने इसके बारे में बात किया है क्योंकि ये सेट ये function changes the value of this one, ये सेट ईमेल फंक्शन ईमेल का वैल्यू को चेंज करता है, इसीलिए हम लोग उसके आगे में सेट लगा देते हैं नाम के आगे में, सेट पासवर्ड। ऑलराइट, तो अब हमें इसका ऑन चेंज फंक्शंस को चेंज करना पड़ेगा। तो जैसा कि हमने देखा हमें इसमें एक इवेंट वैल्यू मिलता है, हम एक एनोनिमस एरो फंक्शन बना लेते हैं और इसमें हम लोग सेट नेम को कॉल कर देंगे with event dot target dot value, right. And since this is a controlled component, तो हमें इस वैल्यू को सिंक में रखना होगा जो हमने ऊपर में यूज स्टेट में डिफाइन किया हुआ है। तो नेम, राइट, सेम चीज़ हमें दोनों components के लिए करना है। So I just copy this, pasted over here, और यहाँ पे भी बस यहाँ पे डिफरेंस ये है कि यहाँ पे सेट ईमेल हो जाएगा वैल्यू और यहाँ पे सेट ईमेल कॉल होगा, एंड यहाँ पे वैल्यू हो जाएगा पासवर्ड और सेट पासवर्ड कॉल होगा, राइट। तो सेव कर लूँगा। उप्स, मैं इसे हटाना भूल गया। अभी के लिए मैं सिर्फ नेम, ईमेल और पासवर्ड वैल्यू को प्रिंट कर लेता हूँ, राइट। रिफ्रेश मार दिया तो I just write Mihir dot com and something like this, right. इसे मैं सबमिट किया और हमारा वैल्यू प्रिंट हो रहा है। Now control form होने का फ़ायदा ये है कि हम लोग रियल टाइम में ये वैल्यू हमें अवेलेबल हो रही है। सो यहाँ पे मैं कुछ ऐसा लॉजिक लगा सकता हूँ, ये बटन तब तक डिसेबल्ड रहेगा जब तक कि name dot length is lesser than three, right. ऐसा कुछ लॉजिक लगा दिया हमने। जैसा कि देख रहे हैं हमने जैसे ही मैं यहाँ पे एम आई लिख रहा हूँ तब तक कुछ नहीं हुआ, एच जैसे ही मैंने लिखा तो it just started working, alright. तो ये हमें रियल टाइम में ये वैल्यू अवेलेबल हो रही है, ना कि हम किसी बटन को क्लिक करेंगे तभी हमें वो वैल्यू अवेलेबल होगी, क्योंकि हम लोग ऑन चेंज में ये React के यूज स्टेट में हम लोग स्टेट में वैल्यू को स्टोर कर दे रहे हैं, तो React के पास ये वैल्यू अवेलेबल है, तो React हम लोग उसके ऊपर कोई भी वैलिडेशन या उसके ऊपर कोई किसी भी तरीके का मैनिपुलेशन कर सकते हैं उस वैल्यू का। तो अगर मैं डिफरेंसेस की बात कर लूँ, controlled component में हमने जैसा देखा था you get the value on submit, alright, and You can validate on submit, right. And same चीज़ हमने देखा अनकंट्रोल component के केस में कि you can get the value on submit and you can validate on submit. So ये दो पॉइंट बेसिकली क्या है, जैसे हमने अनकंट्रोल्ड component में देखा, जब हमने ये सबमिट को कॉल किया ऑन सबमिट पे, ये हैंडल सबमिट फंक्शन में हम लोग इस समय में वैलिडेशन कर पा रहे थे अनकंट्रोल्ड component के केस में, और हम लोग को वैल्यू भी मिल रहा था वो सबमिट करते समय में, राइट। कॉन्सोल लॉग में हमने ये सारे वैल्यूज़ को प्रिंट किए थे। सेम चीज़ is possible in control component also. हम लोग, हम लोग को वैल्यू मिल रहा है सबमिट के केस में जब हमने ऑन सबमिट को कॉल किया था, और हम लोग इस पर कुछ वैलिडेशन भी लगा सकते हैं। सो बेसिकली आप लोग इसको कर सकते हैं name dot length greater than three हो and and password dot length अगर ग्रेटर देन एट हो और what ever, then submit this. अभी के लिए मैं सबमिट के जगह पे ये कंसोल लॉग रखा है, बट आगे चल के आप लोग बैक एंड में इस चीज़ को सबमिट कर रहे होंगे पॉसिबली। सो ये हमारा दोनों पॉइंट इन दोनों components के बीच पॉसिबल है, राइट। अब coming to what's different in control component, तो जैसा कि हमने देखा कि हमारा जब तक नेम का लेंथ थ्री था, जो थ्री से लेस था, जो कि हमने ये कंडीशन लगाई थी, तब तक हमारा सबमिट बटन डिसेबल्ड था, और जैसे ही हमने थ्री से ऊपर का लेंथ किया था या थ्री तक हम लेके आए थे, वैसे ही हमारा सबमिट बटन इनेबल हो गया था। तो बेसिकली उससे क्या पता चलता है कि हमें रियल टाइम में, रियल टाइम में हम वैलिडेशन कर पा रहे थे, हम रियल टाइम में वैल्यू चेंज होने पे हम लोग वैलिडेशन कर पा रहे थे और उस पर कुछ एक्शन रन कर रहे थे। Finally coming to the fourth point, जो डायनेमिक input is supported वाला पॉइंट है, सो इस पे आप लोग थोड़ा सा रिसर्च करेंगे एंड एक एक्सरसाइज इस पे आपको सॉल्व करनी होगी। So this is all for uncontrolled component, control components, किस तरीके से React में form बनाया जाता है, which is the better way and why, and yeah I will see you in the next one. Thank you.